किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और समय कम है? चिंता मत करें। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सिर्फ 30 दिनों में किसी भी परीक्षा की तैयारी कैसे करें ताकि आप कम समय में अधिकतम परिणाम प्राप्त कर सकें। आइए जानें कि आप किस तरह से अपनी पढ़ाई को व्यवस्थित कर सकते हैं और सफलता की ओर बढ़ सकते हैं। परीक्षा की तैयारी का महत्व। किसी भी परीक्षा की तैयारी करना एक महत्वपूर्ण कार्य है। ज्ञान का मूल्यांकन। परीक्षा का उद्देश्य आपके ज्ञान का मूल्यांकन करना है। आपको अपनी ताकत और कमजोरियों का पता चलता है। आत्मविश्वास बढ़ाना। जब आप तैयारी करते हैं और सही तरीके से अध्ययन करते हैं तो यह आपकी आत्मविश्वास को बढ़ाता है। आत्मविश्वास से आप परीक्षा के दौरान बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। समय प्रबंधन सीखना। परीक्षा की तैयारी आपको समय प्रबंधन का कौशल सिखाती है। तीस दिनों की योजना बनाना। एक अच्छी योजना आपके अध्ययन को अधिक प्रभावी बना सकती है। यहाँ कुछ सुझाव दिए गए हैं। समय प्रबंधन, एक शेड्यूल बनाएं और उसे फॉलो करें। हर दिन के लिए अध्ययन का एक निश्चित समय निर्धारित करें। यह सुनिश्चित करेगा कि आप सभी विषयों को उचित समय दें। विषयों का चयन। पहले उन विषयों पर ध्यान दें जिनमें आपको कठिनाई है। कमजोर विषयों पर अधिक समय बिताएं और उन्हें मजबूत बनाएं। लक्ष्य निर्धारित करें। तीस दिनों के लिए छोटे छोटे लक्ष्य निर्धारित करें, जैसे पहले हफ्ते में एक विषय पूरा करना और दूसरे हफ्ते में उसका पुनरावलोकन करना। अध्ययन सामग्री का चयन। अध्ययन सामग्री का चयन करते समय सुनिश्चित करें कि आपके पास सही और विश्वसनीय स्रोत हों। पुस्तकें और नोट्स। उचित पुस्तकें और अपने नोट्स का उपयोग करें। पाठ्यक्रम के अनुसार किताबों का चयन करें और उन्हें गहराई से पढ़ें। ऑनलाइन संसाधन, यूट्यूब, अन्य प्लेटफॉर्म से लाभ उठाएं। ऑनलाइन वीडियो और पाठ्यक्रम आपकी समझ को और बढ़ा सकते हैं। पुनरावलोकन सामग्री, पुराने प्रश्न पत्र और मॉक टेस्ट का उपयोग करें। यह आपको परीक्षा पैटर्न और प्रश्नों के प्रकार के बारे में जानकारी देगा। नियमितता बनाए रखें। रोजाना अध्ययन करने से आपको अपनी प्रगति का पता चलेगा और आप नियमित रहेंगे। दैनिक लक्ष्य निर्धारित करें। छोटे छोटे लक्ष्यों को पूरा करें, जैसे कि एक दिन में एक अध्याय पूरा करना। इससे आपको मनोबल बढ़ेगा। पुनरावलोकन। सप्ताह में एक बार पढ़ी हुई सामग्री का पुनरावलोकन करें। यह आपको महत्वपूर्ण जानकारी को याद रखने में मदद करेगा। मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान। अपनी मानसिक स्थिति को बनाए रखना भी आवश्यक है। योग और ध्यान। नियमित योग और ध्यान आपके मानसिक स्वास्थ्य में सुधार करेगा। आप अधिक ध्यान केंद्रित रहेंगे और तनाव को कम कर सकेंगे। आराम। पर्याप्त नींद लें और खुद को तनाव मुक्त रखें।
ध्यान रखें कि आराम से दिमाग को तरोताजा रखने में मदद मिलती है। सकारात्मक सोचें और अपने लक्ष्यों को हासिल करने की मानसिकता रखें। परीक्षा के दिन की तैयारी। परीक्षा के दिन की तैयारी को लेकर कुछ सुझाव। आत्मविश्वास बढ़ाएं, खुद पर विश्वास रखें। आप अपनी मेहनत पर विश्वास करें। परीक्षा केंद्र पर समय पर पहुंचें। समय से पहले पहुंचकर आप तनाव से बच सकते हैं। प्रश्न पत्र का अवलोकन करें। परीक्षा शुरू होने पर पहले प्रश्न पत्र को ध्यान से पढ़ें। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना सिर्फ 30 दिनों में किसी भी परीक्षा की तैयारी कैसे करें। आपको योजना बनाने, मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखने और सही संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता है। अब समय है कि आप इन टिप्स को अपनाएं और अपने लक्ष्य की ओर बढ़ें। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे ब्लॉग apexstudy.in पर भी विजिट कर सकते हैं। ब्लॉग की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।